Central Bank of India के कई यूज़र्स के अकाउंट से तीन सौ चौवन रुपया काटा गया। एक्चुअली बहुत ही कोई के मन में डाउट है कि सर हमने तो एटीएम कार्ड मतलब ऑर्डर ही नहीं किया और अचानक हमारे अकाउंट से अभी जो है तीन सौ चौवन रुपया कट रहा है। ये किस चीज़ का कट रहा है, क्या आप मुझे प्रूफ कर सकते हैं या बता सकते हैं? देखिए तीन सौ चौवन रुपया सबसे पहली बात कि रिफ़ंड का प्रोसेस भी है। तो अगर आप लोगों में से बहुत दोस्तों का सवाल था कि सर वो पैसा हमें क्या रिफ़ंड मिलेगा, तो एक्चुअली मैं क्लियर कर दूँ कि जो आपके अकाउंट से किसी कारणवश काटा जाता है वो पैसा रिफंड नहीं होता है। वो भी अगर बैंक अपनी ऑटो डेबिट करती है, अपनी मर्जी से काटती है, तो आपको हंड्रेड परसेंट है कि वो पैसा नहीं मिलेगा। हालाँकि अगर मान लीजिए किसी कारणवश अगर आप ई मैंडेट करवा के रखते हैं या किसी इंश्योरेंस वगैरह कट गया उसे अगर कैंसिल करवाते हैं तब ऐसे में वो पैसा आपका रिफंड मिल सकता है। लेकिन जो अगर आपको बैंक खुद कुछ रीज़न दे के काटती है, जीएसटी वगैरह, या आपने कोई ट्रांजैक्शन किया या एटीएम से कैश विड्रॉल ज़्यादा किया या एटीएम कार्ड इशू करवाया या चेकबुक ऑर्डर किया, मान लो आपको मालूम ही नहीं है कि आप लोग मोबाइल बैंकिंग के थ्रू क्या कर रहे हो। हो सकता है आपके मोबाइल बैंकिंग के थ्रू आपके घर वाले फैमिली मेम्बर्स कुछ अप्लाई कर दें या किसी पे क्लिक हो गया गलती से, तो ऐसे में चार्ज काटा जाता है। तो तीन सौ चौवन रुपये एक्चुअली रुपये प्लेटिनियम डेबिट कार्ड का का जो wifi less contactless debit card है उस कार्ड का चार्ज है। और साथ ही साथ वो डेबिट कार्ड जो है ऑनलाइन भी अप्लाई हो रहा है अभी फ़िलहाल अपडेट के बाद, मैंने अपडेट दे दिया था। तो ऐसे में इस डेबिट कार्ड का चार्ज, आप में से बहुत ही दोस्तों का सवाल था कि ये जो चार्ज काटा जा रहा है ये तो तीन सौ चौवन रुपया हमारा एटीएम कार्ड का चार्ज काटा जा रहा है, तो क्या ये पैसे रिफंड होंगे? एक्चुअली देखिए मैंने इस अकाउंट में एक हज़ार रुपये जो मेंटेन बैलेंस होता है उसे मेंटेन बैलेंस, कभी-कभी बैलेंस मेंटेन नहीं करने से बैलेंस माइनस किया जा, कर दिया जाता है और आपके अकाउंट में कभी भी पैसे रखोगे तो वो बैलेंस माइनस चार्ज भी काटा जाता है, ये मैंने पहले ही आपको बता रखा था। तो ऐसे में हमने तो एक हज़ार रुपया बहुत ही दिन से मिनिमम दो से तीन मंथ हो गए रखा हुआ है, लेकिन इसका अभी तक एक रुपया भी काटा नहीं गया बैंकों की तरफ से, क्योंकि मैं इस पर ट्रांजेक्शन उतना बहुत ही कम करता हूँ। तो यूपीआई के जरिए अगर ट्रांजेक्शन करते हैं उसमें चार्ज तो नहीं काटा जाएगा। जैसे ही अगर हम एटीएम कार्ड की बात करें तो एटीएम कार्ड में यहाँ पर अगर आप लोग ऑनलाइन एटीएम कार्ड अप्लाई करते हो, अप्लाई फॉर डेबिट कार्ड यहाँ लिखा हुआ है, अगर अप्लाई करते हो उसमें रुपये प्लेटिनियम डेबिट कार्ड का चार्ज तीन सौ चौवन रुपया है। तो हो सकता है अगर आप लोगों ने एटीएम कार्ड अप्लाई किया हो तो, तो तीन सौ चौवन रुपया जो कटा वो ठीक ही एटीएम कार्ड का कटा है। और मान लो किसी ने कुछ अप्लाई ही नहीं किया, कुछ रीज़न ही नहीं दिया, तो वो आप लोग अपने जो यहाँ रिसेंट ट्रांजेक्शन है इस पर क्लिक करके चेक कर सकता हूँ कि आपका जो पैसा कटा है वहाँ डिटेल लिखा होगा कि आपका एटीएम कार्ड का इशू फीस काटा गया या आपने किसी इंश्योरेंस को क्लाइम किया उसके काटा गया या कहीं मनी ट्रांसफ़र किया, वो सारा मतलब हिस्ट्री में रहता है। अगर मान लो इस पर आप लोग चेक नहीं कर सकते हो तो आप लोग central M passbook app download करके उस पर चेक कर सकते हो कि आपका पैसा किस चीज़ का काटा गया है। वैसे हमारे अकाउंट से तो अभी तक एक रुपया भी काटा नहीं गया, बहुत दिन से हमारा सेम एक हज़ार ही बैलेंस है और ये बैलेंस बरकरार रहा। लेकिन बहुत ही दोस्तों में से आप में कमेंट आ रहा था कि सर हमारे तो तीन सौ चौवन रुपया लगातार कट रहे हैं, दो दिन से मुझे लगातार यही सिर्फ कमेंट आ रहा था कि किस चीज़ का कट रहा है। तो इसे आप लोग एक जरिए से पता लगा सकते हैं।
ऑफलाइन ब्रांच आप लोग एटीएम मशीन के बगल में ही पासबुक प्रिंटिंग मशीन रहता है, वहाँ पे अपडेट करवा सकते हो, या ऑनलाइन अगर आपके पास फैसिलिटी है मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग या एम पासबुक फैसिलिटी से आप लोग चुटकियों में एक बात एक तरीके से ही आसानी से पता लगा सकते हो। आई होप आपको ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं आपके अगली इन्फॉर्मेशन के साथ।